मेरे स्कूल में मैंने पिछले दस साल से मैं अपना खुद का स्कूल चला रही हूँ। टेन इयर्स में मैंने सिंगल डे गैप नहीं किया। इवन एटलीस्ट मैं अगर बीमार भी होती हूँ तो मैं एक या दो घंटे का रेस्ट करके मैं लेटर ऑन चली जाती हूँ, बट मैं ब्रेक नहीं करती अपने रूटीन को। और मैं चार दिन से भूल के बैठी हूँ, मैंने किसी का फ़ोन अटेंड नहीं किया, किसी से अपने फैमिली मेम्बर से बस हाँ मैं ठीक हूँ, बिल्कुल ठीक से हूँ, इतनी ही बातें की हैं।
मुझे इतने सालों में पहली बार लग रहा है कि मैं खुद से मिली हूँ।
आंतरिक शांति, आंतरिक जो आनंद है वही सच्चा स्वर्ग है। बाकी आप कहीं भी जाओ, अंदर जो है वही सच्चा स्वर्ग है। वो यहाँ से वो सब मैं लेके जा रही हूँ।
जिस तरह से मेरे सामने चीज़ें आ रही है, लगा कि मुझ में अभी बहुत सब सीखना बाकी है, बहुत अज्ञानता है और बहुत सारे ज्ञान की आवश्यकता है, ये मुझे यहाँ पर महसूस हुआ।
आपने जिन लोगों के अनुभव सुने, दरअसल वो पहली बार संस्था के मुख्यालय में महिला प्रभा के सम्मेलन में शामिल होने आए थे। पांच दिवसीय इस सम्मेलन में चर्चा का विषय रहा एम्पावरिंग the family, जिसके उद्घाटन सत्र में मुख्य अतिथि के तौर पर हरियाणा स्टेट विमेन कमीशन की chairperson Renu Bhatia, Law Commission of India के मेंबर प्रोफेसर आनंद पालीवाल, राजस्थान बाल अधिकार संरक्षण आयोग की चेयरपर्सन संगीता बेनीवाल शामिल हुए और संस्था के अतिरिक्त महासचिव bk बृजमोहन भाई, संयुक्त मुख्य प्रशासिका डॉक्टर निर्मला दीदी, महिला प्रभाग की अध्यक्षा bk चक्रधारी दीदी, राष्ट्रीय संयोजिका bk शारदा दीदी, मुख्यालय संयोजक डॉक्टर bk सविता दीदी, युवा प्रभाग के उपाध्यक्षा bk चंद्रिका दीदी की उपस्थिति में सम्मेलन का आगाज किया।
हम एम्पावरिंग the family की बात करते हैं तो एक्सटेंडेड फैमिली कंसेप्ट हमें आना चाहिए। एक्सटेंडेड फैमिली मतलब जैसे आज हम ये कह रहे हैं आप सब यहाँ आए हैं तो एक परिवार भाव की वजह से आए हैं कि हम सब ब्रह्म कुमारीज में आज आए हैं तो हम सभी बहनें, हम सभी भाई आपस में एक दूसरे को परिवार भाव के साथ रहते हैं। वो भाव हम अपने समाज में तभी हम ला सकते हैं जब हम अपने साथ आने वाले हर एक व्यक्ति के साथ एक परिवार भाव के साथ मिले। हमें ऐसा लगे कि उनके दुख भी हमारे दुख हैं, क्योंकि जिस तरह से हम सोचेंगे वो सोच जब हमारे परिवार के अंदर आती है तो एक अच्छा परिवार ही एक अच्छा समाज का निर्माण करता है।
माता को पहला गुरु कहा जाता है और भारत में देवियों की पूजा ज़्यादा होती है देवताओं के बजाय। कारण कि इस समय माताएं सारे विश्व का सशक्तिकरण करती है।
और परमात्मा ने भी ये ज्ञान का कलश माताओं पर रखा है।
मेरे पति एक बात कहा करते थे कि कभी भी ब्रह्मा कुमारी दीदी को देखेगी ना, नूर झलकेगा। तो मुझे समझ नहीं आता था वो बार बार ये बात क्यों कहते थे। अब मैं जैसे जैसे इनके करीब आती हूँ तो मैं ये देखती हूँ वाकई हर एक में एक अलग नूर है, हर एक की एक अलग पहचान है, हर एक की एक अलग क्वालिटी है। और एक संपूर्ण महिला को समाज के लिए, परिवार के लिए अगर कोई गुलदस्ता बनना है समझ का, परिवार को बांधने का, तो किसी एक एक दीदी के पास एक एक घंटा बैठकर देखिए, आपको आवश्यकता नहीं पड़ेगी किताबें पढ़ने की, किसी भी संस्कारी किसी पुस्तक को पढ़ने की, आपको इतना कुछ यहाँ पर मिल जाएगा।
इच्छा शक्ति पे कंट्रोल करना सबसे बड़ा चैलेंज है। और यहाँ पर जो भी दीदी हैं, जो भी भ्राताश्री हैं, उन्होंने जो इच्छा शक्ति पे, अपनी will power पे जो कंट्रोल किया है, मैं आप सबको बहुत बहुत सल्यूट करती हूँ।
परमात्मा ने पहले तो ये बात हमको स्वीकार कराई है कि परिवार मीन्स माता, क्योंकि बिना माता के ना तो कोई पिता हो सकता है, ना कोई संतान हो सकता है बच्चा, ना कोई बहन हो सकता है, ना भाई हो सकता है। और परमात्मा ने भारत की माताओं के द्वारा पहली बार नहीं, अनेक बार सारे विश्व को एक, जिसको एक्सटेंडेड फैमिली कह रहे हैं, वैश्विक परिवार बनाया और उसके अंदर ही बाकी दिव्य परिवार बनते हैं, जिसको हम दैवी परिवार कहते हैं।
अगर जीवन में भी मूल्यों के साथ कुछ विकृत भावनाएं भी होती हैं तो वह जीवन अच्छा नहीं लगता। तो मैं ऐसा समझती हूँ कि घर परिवार को सुखद बनाने के लिए घर परिवार के वातावरण को श्रेष्ठ बनाना बहुत जरूरी है।
पांच दिवसीय सम्मेलन में खुला सत्र, भाषण सत्र, कल्चरल प्रोग्राम, पैनल डिस्कशन, प्रश्नोत्तर सत्र का आयोजन हुआ, जिसमें संस्था के सीनियर फैकल्टी मेंबर्स ने देश भर से आई महिलाओं को पारिवारिक एकता एवं सशक्तिकरण के कारगर सुझाव दिए।
दो बातें जिंदगी में हमेशा याद रखें, एक तो सेल्फ को पहचाने, मैं क्या हूँ, मेरी जिंदगी की क्या वैल्यू है, मैं बहुत इम्पोर्टेंट बंदा हूँ, परंतु मैं लोगों के बहकावे में आने वाला।
सुनी सुनाई बातों में बिल्कुल नहीं आना है। लोग कुछ भी कहे मेरे बारे में, हम परमात्मा और बीच में कोई है नहीं। हाँ, मुझे कोई अच्छी बात बता रहा है तो शिक्षा ले लीजिए।
सम्मेलन के अंतिम दिन कई लोगों ने अपने अनुभव सुनाए और मन में उठ रहे सवालों को भी पूछा।
ज्ञान का भंडार है ये। मैं इनसे बहुत कुछ पाना चाहती थी, लेकिन शायद मैं, मैं थोड़ा ही पाया है, मैं पूरा नहीं पा पाई और ना शायद यहाँ रहकर और पा पाऊंगी, क्योंकि मुझे बस जाने का समय आ गया। मुझे बड़ा अफसोस हो रहा है।
I don't mix religion and spirituality together. जो spirituality मेरे को दिया है, मेरे को जो अंदर से जो मैं spiritual हुआ हूँ, I mean a big thanks to Chakradhari Didi first of all, जिनकी मेरे को ब्लेसिंग्स मिली मेरे को। I don't know her personally, पर जब भी मैं जहाँ भी मैं उनको मिलता हूँ, किसी भी जगह पे मिलूँ, अभी मिलूँ, कहीं मिलूँ, उनके मैं पाँव छूता हूँ ताकि मेरे को उनकी ब्लेसिंग्स मिलती रहे। Any moment of time, anywhere.
दो तीन चीज़ें जो मैं यहाँ से सीख के जा रही हूँ। वन is विनम्रता, द नम्रता जो हमें वैल्यूज़ में भी सिखाया गया। And the best part is, ये सिर्फ ब्रह्मा कुमारी की वेबसाइट पे नहीं है, मैंने हर एक पर्सन को जो यहाँ पे है उनमें वो विनम्रता देखी है। आज हम चक्रधारी दीदी से मिले, you know at her stature where she is, but look at the vinamrata, the way she greets us, you know that is one. Second is ownership. जो जागृति दीदी ने एग्जाम्पल दिया आज पांडव भवन का, खाना ख़त्म हो गया था, उनको किसी को बताना नहीं पड़ा। You know हम कॉर्पोरेट वर्ल्ड में हमको लोगों को बोलना पड़ता है ये करो वो करो, बट यहाँ पे ownership is like value inbuilt. तो ये जो दो चीज़ें हैं, विनम्रता और ओनरशिप, जो सिखाई जाती है वो एक एक पर्सन के you know व्यवहार में हमने यहाँ पे देखा है। So these are the two things मैं लेके जा रही हूँ। So thank you everyone.